दोस्तों, इस वीडियो में हम axis bank home loan का एनालिसिस करेंगे। Axis Bank एक तरह से छह से सात प्रकार के अलग अलग home loan हमें देता है, जिसमें सबसे पहला है Axis Bank का क्विक पे home loan, दूसरा है Axis Bank का शुभ आरंभ home loan, ऐसे ही एक है फास्ट फॉरवर्ड home loan, एक है आशा home loan, एक है टॉप अप home loan, एक है हमारा सुपर सेवर home loan और एक है पावर एडवांटेज home loan. ये सब कुछ एक एक home loan, ये देखो बस नाम अलग अलग है, हर एक home loan मतलब मान लो आप Axis Bank में home loan लेने गए, ठीक है जी, Axis Bank में home loan लेने गए, Axis Bank वाला कहेगा कौन सा home loan चाहिए, क्या आपको क्विक पे home loan चाहिए या फिर आपको आशा home loan चाहिए। तो अलग अलग तरह के home loan Axis Bank ने बना रखे हैं। ये सारे के सारे एक एक के हर एक के फीचर हम देखेंगे, ये सब कुछ हम देखेंगे वीडियो के अंत में। लेकिन सबसे पहले हमें ये तो पता होना चाहिए कि home loan बेसिकली क्या होता है। Home loan का कैलकुलेटर हम देखेंगे कि अगर मान लो मैं पचास लाख का home loan लेता हूँ तो मेरी किश्त कितने बनेगी, हर महीने कितनी किश्त बनेगी, कैसे मैं अपनी किश्तों को कम कर सकता हूँ। इसके अलावा home loan लेने का पूरा प्रोसेस क्या है, भाई मैं बैंक में गया या मैंने ऑनलाइन अप्लाई किया, क्या क्या मेरे डॉक्यूमेंटेशन लगेंगे, सेंक्शन लेटर कैसे मिलेगा, लोन टू वैल्यू क्या होता है, फ्लैट रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है, floating rate of interest क्या होता है, रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है। पहले भैया home loan की एक एक चीज आप समझ लो कि home loan होता क्या है। एक बार जब home loan हमें समझ आ गया तो ये वीडियो बेसिकली हम देख रहे हैं कि Axis Bank में home loan के क्या क्या फीचर है, फिर हम Axis Bank के home loan के एक एक फीचर को देख लेंगे। ऐसे ही home loan के अंदर सभी बैंकों की सीरीज मैंने बना रखी है। भले आपको एसबीआई का home loan लेना है तो मेरे चैनल पे जाके एसबीआई home loan देख सकते हो, एचडीएफसी बैंक से चाहिए तो एचडीएफसी का home loan आप देख सकते हो। बाकी धीरे धीरे करके हर बैंक के home loan के ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूं। फिलहाल शुरू करते हैं। सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि home loan भाई होता क्या है, उसके बाद चलेंगे कि Axis Bank सात प्रकार के दे, भले ही दस प्रकार के home loan दे, फिर हमें तो चुटकियों में समझ आ जाएगा कि अच्छा इसमें ये फीचर बता रहे हैं और इसमें ये फीचर बता रहे हैं। अब home loan जब हम लेने जाते हैं ना बैंक से, तो बैंक सबसे पहला सवाल हमसे ये पूछता है कि भाई आपको फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट पे home loan चाहिए या फिर आपको floating rate of interest पे home loan चाहिए। अब आप कहोगे कि ये क्या भला है। देखो आज की डेट में, देखो पहले ना 2003 से अलग अलग तरीके से home loan मिलते थे, बाकी ज्यादा डीप में नहीं जाएंगे। आज की डेट में home loan मिलता है आर एल एल आर, ठीक है, यानी रेपो लिंक्ड लेंडिंग रेट के ऊपर। कहने का मतलब कि जो हमारे home loan होते हैं ना, ये डायरेक्टली रेपो रेट के साथ लिंक होते हैं। ज्यादा डीप में बिल्कुल भी नहीं जाएंगे ना मैं यहाँ पे कोई लेक्चर दूंगा आपको, बस मोटा मोटा समझ लो कि कल को अगर मान लो आरबीआई रेपो रेट बढ़ा देता है ना, तो सभी बैंकों की मजबूरी हो जाती है home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाना। ऐसे ही अगर कल को आरबीआई रेपो रेट घटा देता है तो सभी बैंक अपने home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट सस्ते कर देते हैं। अब यहां पे अगर मान लो आप बैंक में जाए कहते हो कि मुझे floating rate of interest पे home loan चाहिए, ठीक है जी, तो यहां पे बैंक आपको यही कहेगा, मोटा मोटा बिल्कुल साधारण भाषा में समझो, बैंक ये कहेगा कि अगर मान लो बैंक कल को रेट ऑफ, जैसे एक एग्जाम, एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है जी, मान लो आज आप बैंक में गए, axis Bank में गए फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल से, और Axis Bank बोलता है कि आज हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है दस परसेंट, ठीक है जी। आपने कहा कि मुझे floating rate of interest चाहिए, तो Axis Bank कहेगा अगर कल को Axis Bank, क्योंकि आरबीआई रेपो रेट बढ़ाएगा तो Axis Bank की मजबूरी हो जाएगी, तो मोटा मोटी आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए बस आप ये समझ लो, Axis Bank ये कहेगा कि अगर कल को Axis Bank ने अपने home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा दिए तो आपको भी आप जो आपका करंट जो लोन चल रहा है उसका भी रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ जाएगा। जैसे उदाहरण के तौर पर मान लो आपकी तीस हजार रुपये किश्त जा रही है हर महीने home loan की, कल को home loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट दो परसेंट से Axis Bank ने बढ़ा दिया, यानी अब रेट ऑफ इंटरेस्ट हो गए बारह परसेंट, तो आपकी किश्त भी एक तीस हजार रुपये से बढ़ के हो सकता है तैंतीस हजार हो जाए, हो सकता है पैंतीस हजार हो जाए, तो ये किश्त भी बढ़ जाएगी। ऐसे ही अगर कल को Axis Bank ने अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट से घटा के आठ परसेंट कर दिया जी, तो इस केस में तीस हजार रुपये से आपकी किश्त घट के हो सकता है सत्ताईस हजार हो जाए। तो कहने का मतलब कल को अगर rate of interest home loan के बढ़े तो आपके भी रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ जाएंगे, और अगर कल को घटे तो आपका जो लोन चल रहा है उसका भी रेट ऑफ इंटरेस्ट घट जाएगा। इसे हम बोलते हैं floating rate of interest. ऐसे ही फिक्स्ड का मतलब ये होता है कि अगर आज दस परसेंट पे आपको लोन मिल गया तो कल को चाहे रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़े घटे आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपका पूरा का पूरा लोन दस परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ही चलता रहेगा। जो आपका home loan होता है ये ज़्यादा से ज़्यादा आप थर्टी ईयर्स के लिए ले सकते हो, क्योंकि लोन का टाइम पीरियड इतना बड़ा है, इसलिए ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं कि आप fix rate of interest पे ले रहे हो या फिर floating rate of interest पे। अब काफ़ी सारे लोग पता है क्या कहेंगे, काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि भाई ये floating वाला जो चक्कर है ना ये अपने समझ से बाहर है, हमें तो fixed rate of interest अच्छा लगता है। भाई आज मेरे को बता दो भाई मेरा लोन कितना है। अगर मेरा लोन कोई कह रहा है जी मेरे को तीस हज़ार रुपये किश्त भरनी है, तो भाई कल को घटे बढ़े मैं अपने दिमाग में इतनी लोड नहीं लेना चाहता, भाई मैं आज तीस हजार रुपये की किश्त है, बस मेरे को बता दो हर महीने में तीस हजार की किश्त भर दूंगा। लेकिन भाई बैंक बहुत चालाक होते हैं। देखो Axis Bank का ही केस ले लो, ठीक है जी। Axis Bank ये बोलता है कि हम अगर, Axis Bank ये बोल रहा है कि आज अगर आप home loan लेने मेरे पास आते हो तो मेरा जो floating rate of interest है ना वो तो है 8.75 परसेंट से लेके 9.15 परसेंट के बीच में वेरी करेगा depending on your CIBIL score. लेकिन अगर आप यहीं पे मेरे को आगे कहते हो कि मुझे जो है fixed rate of interest पे लोन चाहिए, तो ये मैं आपको home loan दूंगा चौदह परसेंट पे। देखो यहां पे कितना ज्यादा बड़ा फर्क आ गया, क्योंकि बैंक चाहता है कि हर एक कस्टमर मेरे से floating rate of interest पे ही home loan ले। बैंक चाहता ही नहीं कि आप fixed rate of interest पे लोन लो, इसलिए बैंक पहले ही एक मार्जिन रखता है अपने पास, इतना बड़ा मार्जिन रखता है। देखो Axis Bank ने तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पांच परसेंट एक्स्ट्रा, यानी आपसे पांच परसेंट एक्स्ट्रा चार्ज कर रहा है अगर आप fixed rate of interest पे home loan लेना चाहते हो, और हर बैंक एक्स्ट्रा ही चार्ज करेगा। इसलिए ज्यादा अपना दिमाग नहीं लगाना, बैंक में जाना और सीधा आपको floating rate of interest पे home loan ले लेना है, ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद एक आपको बहुत इंटरेस्टिंग चीज समझाता हूं मैं। देखो अब क्या होता है कि जब भी हम home loan लेते हैं, मान के चलो कि आपकी जो किश्त है वो पचास हजार रुपये हर महीने की बन गई। कभी आपने ये सोचा है कि मान लो आपने पचास हजार की किश्त बन गई, ठीक है, और let suppose आपका जो है पचास लाख का ही home loan था, ठीक है।
पहले महीने आपने ईएमआई भरी पचास हजार रुपए की, ठीक है जी। अब क्या कभी आपने ये सोचे कि इस पचास हजार रुपए में से कितना पैसा आपका प्रिंसिपल कम होएगा और कितना पैसा आपका इंटरेस्ट की तरफ जाएगा? भाई जो मैं पहले महीने ईएमआई भर रहा हूं, पहले महीने मैंने ये पचास हजार रुपए की ईएमआई टक बैंक में डाल दी, ठीक है जी। अब मेरा लोन कैसे कम होएगा? क्या पचास हजार सीधे सीधे इसमें से कम हो जाएंगे? क्या एक पहली पचास हजार की किस्त भरने के बाद मेरा जो लोन है वो उनचास लाख पचास हजार बच जाएगा? या फिर जो पैसा है वो कितना ब्याज में जाएगा और कितना जो है आ, मेरा प्रिंसिपल रीपेमेंट होएगा? ये ना इतनी, अभी मैं आपको चार्ट दिखाऊंगा ना, आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। देखो पहले मैं आपको ना यहाँ थोड़ा सा समझाता हूँ, ठीक है जी। जब हमारा लोन है ना वो मान लो बहुत लंबे टाइम के लिए हमने लिया, मान लो मैंने तीस सालों के लिए, तीस सालों के लिए home loan ले लिया, ठीक है। तो मेरा जो इंटरेस्ट और प्रिंसिपल रिपेमेंट कैसे होएगा ना, उसका मैं आपको चार्ट दिखाता हूं। वो चार्ट कुछ लगभग ऐसा ऐसा बनता है, ठीक है। ये है मेरा इंटरेस्ट और ये है मेरा प्रिंसिपल, ठीक है। तो पहली जब मैं किश्त भरता हूं ना, तो छोटा सा मेरा जो अमाउंट है वो प्रिंसिपल रीपेमेंट में जाता है और ये इतना बड़ा जो अमाउंट है ये मेरा इंटरेस्ट पेमेंट में जाता है। धीरे धीरे करके, धीरे धीरे करके अगले पंद्रह बीस सालों में ये दोनों बराबर हो जाते हैं। फिर जा करके मेरा प्रिंसिपल जो है वो बढ़ता है और इंटरेस्ट घटना शुरू होता है। यानी कहने का मतलब सिंपल भाषा में ये है कि जब पहली किश्त मैं भरूंगा ना, तो इसमें से मुश्किल से तीन या चार हजार रुपये तो मेरा प्रिंसिपल कम होएगा, बाकी सारा छियालीस हजार के आसपास जो है मेरा ब्याज चुकाने में चला जाएगा। अब मैं आपको एक बार टेबल दिखाता हूं, आपको बहुत ऐसा एकदम ऐसा हो जाएगा कि भाई बैंक वाले ये क्या कर रहे हैं, एक तरह से खड़े पैर ठगी मार रहे हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे मैंने लेट सपोज करो कि पचास लाख रुपए का लोन लेना है, ठीक है जी। मैं यहाँ पे अमाउंट कर देता हूँ, अपना पचास लाख रुपए का लोन लेते हैं, ठीक है। मान लो मुझे लोन जो चाहिए वो चाहिए थर्टी ईयर्स के लिए चाहिए, तो थर्टी ईयर्स के लिए हो गए थ्री हंड्रेड सिक्सटी मंथ्स, ठीक है जी। रेट ऑफ इंटरेस्ट हम मान लेते हैं दस दस पॉइंट पचहत्तर ही मान लेते हैं। तो यहाँ पे मैं कैलकुलेट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, ठीक है जी। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो मेरी किश्त बनेगी ना वो बनेगी, ये जो लोन अमाउंट है पचास लाख है, तीस सालों के लिए मैंने लोन लिया, दस पॉइंट पिचहत्तर परसेंट पे लिया, जो आज की डेट में रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है, ठीक है जी। मेरी जो ईएमआई बनी ये बनी छियालीस हजार छह सौ चौहत्तर रुपए के आसपास, ठीक है जी। अब पहले महीने जो ये ईएमआई है ना, इसमें से छियालीस हजार छह सौ चौहत्तर में से चवालीस हजार सात सौ इक्यानवे रुपए मेरे जो है इंटरेस्ट पेमेंट में चले गए, और मैंने प्रिंसिपल कितना पे किया, सिर्फ अठारह सौ बयासी रुपए। यानी पहली किश्त मैंने पचास लाख का लोन लिया, ठीक है जी, पहली किश्त मैंने भरी छियालीस हजार छह सौ चौहत्तर रुपए की, ठीक है जी, जिसमें से पचास लाख रुपए का जो मेरा लोन है ना, उसमें से सिर्फ और सिर्फ अठारह सौ बयासी रुपए कम हुए, सिर्फ अठारह सौ बयासी रुपए। बाकी जो मेरा सारा का सारा पैसा है वो इंटरेस्ट रीपेमेंट में चला गया। अब यहां पे देखो, पचास लाख का लोन था, थर्टी ईयर्स के लिए मैंने लिया। यहाँ पे जितना मैंने लोन लिया, लोन मैंने लिया पचास लाख का, और मेरे ऊपर जो इंटरेस्ट लग रहा है वो लग रहा है एक करोड़ अठारह लाख रुपए। यानी अगर मैं पचास लाख का लोन ले रहा हूं तीस सालों के लिए तो एक करोड़ अठारह लाख रुपए मेरे ऊपर सिर्फ ब्याज ही लग रहा है। आप देखो कि मतलब कितना खतरनाक सिस्टम है। अब सवाल आता है कि फिर इसको ठीक कैसे करें। इसको ठीक करने के लिए एक ही तरीका है। अब यहाँ पे ध्यान से समझना, यहाँ पे आपने पचास लाख का जब लोन लिया था तो आपकी ईएमआई बन रही थी छियालीस हजार रुपए की, ठीक है, याद रखना इन फिगर्स को। और आपका जो छियालीस हजार रुपए में से चवालीस हजार रुपए तो चला जा रहा था मोटा मोटा इंटरेस्ट पेमेंट में। अब यही चीज अगर मैं इस लोन के टेन्योर को ना आधा कर देता हूं, मान लो मैं थर्टी ईयर्स के लिए नहीं लेता, मैं पंद्रह सालों के लिए लेता हूं, तो फिफ्टीन इंटू ट्वेल्व हो गया वन हंड्रेड एटी, यानी एक सौ अस्सी महीनों के लिए मैं लेता हूं, ठीक है जी। अब यहां पे ध्यान से नंबर्स को देखना, हमारी जो किश्त है ना हर महीने वो छियालीस हजार रुपए से बढ़ के अभी छप्पन हजार हो गई, यानी मेरी हर महीने की किश्त दस हजार रुपये बढ़ गई। लेकिन एक चीज ध्यान से समझना, जहां मैं प्रिंसिपल रीपेमेंट सिर्फ अठारह सौ रुपए की कर रहा था, अब मैं यहां पे ग्यारह हजार दो सौ पचपन रुपए की कर रहा हूं, यानी कि मेरे दस हजार रुपए तो बढ़ गए, यानी मेरी जो किश्त है वो दस हजार रुपए से तो बढ़ गई, लेकिन वो दस के दस हजार जो बढ़े हैं वो मेरे प्रिंसिपल यानी मूलधन चुकाने में जा रहा है। यानी इस बार आप समझ रहे हो कि मेरी किश्त तो बढ़ गई और समय भी मेरा आधा हो गया, यानी पहले मैं थर्टी ईयर्स में लोन चुका रहा था, पंद्रह सालों में चुका दूंगा, और जो मैं अपना पैसा चुका रहा हूं, जो मेरी किश्त बढ़ी है, वो ज्यादातर जो पैसा है मेरा प्रिंसिपल रीपेमेंट में चला जा रहा है। अब यहां पे बात यह आती है कि हमेशा ना एक ट्राई किया करो कि मान लो आपने एक home loan ले लिया, ठीक है जी, बारह महीनों के लिए, मतलब आपने मान लो दस साल के लिए लिया, बीस साल के लिए, कोई चक्कर नहीं है, ठीक है, मैं आपको समझाता हूँ, आपको समझ आएगा, अब अच्छे से समझ आएगा, ठीक है जी। मान लो आपने home loan ले लिया, लेट सपोज थर्टी ईयर्स के लिए ले लिया, वैसे तो मत लो, आप ट्राई करो पंद्रह सालों के लिए home loan ले लिया, ठीक है। आपको करना क्या है, मान लो आपकी किश्त बैठती है तीस हज़ार रुपये हर महीने की, ठीक है। अब आपको ये बात तो पता चल गई कि मेरा दस या पंद्रह परसेंट ही सिर्फ प्रिंसिपल चुकाने में जाता है और बाकी सारा का सारा जो किश्त का पैसा है वो ब्याज चुकाने में चला जाता है, ठीक है जी। तो आपको क्या करना है, हर एक साल में एक टारगेट लेना है कि हर एक साल में मैं एक एक्स्ट्रा, यानी मान लो मेरी तीस ई एम आई, क्या नाम है, तीस हजार रुपये हर महीने मैं भर रहा हूं ना, तो आपको ये करना है कि साल में आप ना तेरह ई एम आई भरोगे और एक ई एम आई एक्स्ट्रा भरोगे। यानी आपकी किश्त थी तीस हजार रुपये की, कायदे से आपको एक साल में बारह ई एम आई भरनी थी, लेकिन आप क्या करोगे, तीस हजार रुपये साल में एक्स्ट्रा भरोगे। इससे फायदा क्या होगा कि जो आपने एक्स्ट्रा थर्टी थाउजेंड पे किया ना, ये सीधा आपको हेल्प आउट करेंगे आपका प्रिंसिपल रिपेमेंट कम करने में। मान लो जो आपने ये एक्स्ट्रा तीस हजार रुपये पे किया ना, ये सीधे सीधे आपके मूलधन में से कम हो जाएंगे। यानी आप समझ रहे हो, आपका मूलधन जब कम होएगा ना तो आपका ब्याज भी कम होना शुरू हो जाएगा। यानी आप जब भी home loan लो, बस आपको ये ट्राई करना है कि हर साल, मतलब साल भर में आप बारह किश्तें भरते हो ना, तो आपको बारह की जगह बारह प्लस वन यानी बारह प्लस एक किश्तें भरनी है, ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आगे हम ये देखते हैं कि जो home loan है उसका प्रोसेस क्या है, ठीक है जी। तो सबसे पहला प्रोसेस तो यही है कि हम बैंक में जाएंगे, बैंक में जाएंगे, home loan के लिए अप्लाई करेंगे, यानी एक तरह से home loan के लिए रिक्वेस्ट देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, बेसिकली एक तरह से जब हम home loan के लिए रिक्वेस्ट देते हैं तो वहाँ पे हम ये पूछते हैं कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट नेगोशिएट कर लेते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट के अलावा हम यहाँ पे ये देख लेते हैं कि आ, क्या नाम है, लोयर और डॉक्यूमेंट्स। जैसे क्या होता है ना कि जब भी हम home loan लेते हैं तो home loan में बैंक एक तो प्रोसेसिंग फीस चार्ज करता है, एक बोलता है कि भाई लॉयर की फीस लगेगी, एक बोलता है कि वैल्यूअर की फीस लगेगी। अभी बताऊंगा इन दोनों का क्या काम होता है। तो ये सारी की सारी जो फीस है इनिशियली हमें नेगोशिएट कर लेनी है, ठीक है जी। उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन की बात आती है, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स में अगर आप सैलरीड हो तो आपको वही अपनी सैलरी स्लिप्स वगैरह देनी है, और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो आपको वही अपने सेल्फ एम्प्लॉयड के जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स है, मतलब आईटीआर वगैरह वगैरह वो देनी है, ठीक है जी। अब मान लो जैसे ही आपने डॉक्यूमेंट्स दिए, बैंक आपका सिबिल स्कोर चेक करना शुरू करेगा। अगर आपका सिबिल स्कोर ठीक है तो बैंक आगे प्रोसेस को शुरू करेगा। आगे का प्रोसेस ये है कि बैंक फिर अपना एक एम्प्लॉय भेजेगा। अगर आप सैलरीड हो तो जहां पे आप जॉब कर रहे हो वहां पे एक बार वेरिफिकेशन के लिए आएगा बंदा और आपके घर पे आ जाएगा। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो आपकी दुकान पे या जो भी आपका बिजनेस है वहां आ जाएगा और आपके घर पे आ जाएगा। तो ये वेरिफिकेशन बैंक स्टार्ट कर देगा। तो जहां पे जैसे मान लो अगला आपका जो ये प्रोसेस था कि घर पे विजिट कर लिया, जहां आप जॉब कर रहे हो वहां विजिट कर लिया, अगर ये प्रोसेस भी आपका ठीक है सक्सेसफुली वेरीफाई होता था, बैंक को ट्रस्ट होता था कि ये बंदा ठीक कंपनी में काम कर रहा है और हमारा जो लोन है ये रीपे कर देगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप ये होता है कि बैंक बोलते हैं भैया आपकी जो प्रॉपर्टी है जो आप परचेज करने लग रहे हो या जो आप परचेज करने वाले हो वो प्रॉपर्टी कहाँ पे है। फिर उस प्रॉपर्टी की बैंक इन्वेस्टिगेशन शुरू करता है, भाई इस प्रॉपर्टी के ऊपर कोई डिस्प्यूट तो नहीं है, ऐसा तो नहीं कि दो तीन बंदे इस प्रॉपर्टी पे क्लेम कर रहे हैं, भाई डिस्प्यूट नहीं होना चाहिए प्रॉपर्टी के ऊपर। फिर ये वाला प्रोसेस शुरू होता है। यहाँ पे क्या होएगा कि जो वैल्यूअर होगा वो इसकी वैल्यू लगाएगा। पता लगे आप कह रहे हो जी पचास लाख की प्रॉपर्टी है, भाई मेरे को ज़्यादा लोन मिल जाए इस चक्कर में, और एक्चुअल में जो वैल्यूअर जो इसकी वैल्यूएशन कर रहा है वो कर रहा है तीस लाख रुपए की, तो वैल्यूअर मार्केट को एनालाइज करके उसकी एक वैल्यूएशन लगा देगा भाई प्रॉपर्टी इतने की है, ठीक है जी। ऐसे ही फिर लॉयर क्या करेगा, लॉयर उस टाइम पे यही करेगा कि इसकी पूरी प्रॉपर्टी चेन निकालेगा, तेरह सालों की प्रॉपर्टी चेन निकालेगा, पहले किसके नाम थी, किसके नाम, किसके नाम, यानी एक तरह से बैंक से home loan लेने का फायदा बस ये होता है कि हमें जो home loan मिलता है ना वो एकदम क्रिस्टल क्लियर मिल जाता है, यानी कोई डिस्प्यूट नहीं होता उसके अंदर, ठीक है जी। अच्छा, अब ये सब कुछ मान लो ठीक हो गया, वैल्यूअर ने लगा दी, सब कुछ हो गया। उसके बाद बैंक आपको जो है एक सैंक्शन लेटर दे देते हैं। सैंक्शन लेटर पे लिखा होगा भी फलाने बंदे को तीस लाख का home loan मिलेगा, तीस लाख का home loan है, इतना रेट ऑफ इंटरेस्ट है, ये सारी चीज़ें। अगर आपको लगता है भी आपको तीस लाख चाहिए तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपको लगता है मुझे कम ही चाहिए तो आप ये भी बोल सकते हो मुझे सिर्फ बीस लाख का ही लोन चाहिए, ठीक है। तो फाइनली फिर क्या होता है, जिस दिन अब आपके पास सैंक्शन लेटर आ गया, आप सामने वाली पार्टी से बात कर सकते हो, बेचने वाली जो पार्टी है, तो जो बेचने वाली पार्टी है फाइनली जिस दिन आपकी डील हो जाएगी, ठीक है, रजिस्ट्री वजिस्ट्री हो जाएगी, तो बैंक का एक बंदा आएगा और जो डीडी है डिमांड ड्राफ्ट वो सीधा सेलर को हाथ में पकड़ा देगा, भाई ये आपका डीडी है, आपको कुछ नहीं, आपका कोई रोल नहीं, आपके हाथ में पैसा नहीं आने वाला, जिससे आप घर खरीद रहे हो सीधा सीधा बैंक उसको डीडी पकड़ा देगा। तो ये सिंपल सा प्रोसेस था हमारा एक तरह से home loan लेने का। अगला जो पॉइंट है home loan के अंदर वो होता है लोन टू वैल्यू का। अब ये लोन टू वैल्यू क्या होती है? देखो बैंक ये बोलता है कि अगर मान लो आपको कोई घर खरीदना है, उसकी जो वैल्यू है सपोज करो वो है तीस लाख रुपए, तो बैंक बोलता है कि इस केस में मैं आपको तीस का तीस लाख रुपए लोन नहीं दूंगा, इसका मैं नाइन्टी परसेंट आपको लोन दूंगा, यानी मैक्सिमम लोन आपको मिलेगा सत्ताईस लाख रुपए और तीन लाख रुपए आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। ऐसे ही जो आप घर खरीदना चाहते हो, लेट सपोज उसकी जो वैल्यू है वो तीस लाख से पिचहत्तर लाख रुपए के बीच में, तो बैंक बोलता है इस केस में मैं आपको अस्सी परसेंट ही लोन दूंगा, बीस परसेंट आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मान लो आपका घर जो है साठ लाख का है, तो यहां पे अड़तालीस लाख रुपए तो होगी आपकी डाउन पेमेंट, और सॉरी अड़तालीस लाख रुपए का तो आपको मिल जाएगा लोन और बारह लाख रुपए की आपको करनी पड़ेगी डाउन पेमेंट। अगर आपका घर पिचहत्तर लाख रुपए से ज्यादा की वैल्यू का है तो इस केस में बैंक बोलते हैं भी पिचहत्तर परसेंट ही मैं लोन दूंगा, पच्चीस परसेंट आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर आपका जो घर है वो एक करोड़ रुपए का है तो इस केस में बैंक आपको पिचहत्तर लाख रुपए ही ज्यादा से ज्यादा लोन देगा और पच्चीस लाख रुपए आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। एक सवाल ये भी आता है भी ज्यादा से ज्यादा मुझे कितना home loan मिल सकता है, तो इस केस में जितनी भी आपकी मंथली सैलरी है उसका साठ गुना कर लो, वो ज्यादा से ज्यादा बैंक आपको home loan दे देगा। अब home loan के केस में ना कुछ टैक्स बेनिफिट्स भी होते हैं, जिसमें सबसे पहला बेनिफिट सेक्शन एटी सी में मिलता है। एटीसी का बेनिफिट ये बोलता है कि जितना भी आप मान लो आपने पहले महीने ईएमआई भरी, ठीक है जी, ईएमआई आपने भरी पचास हज़ार रुपए की, इन पचास हज़ार रुपए में से मान के चलो जी चार हज़ार रुपए तो आपके चले गए प्रिंसिपल रीपेमेंट में और बचे हुए छियालीस हज़ार रुपए मान लो आपके चले गए ब्याज चुकाने में, ठीक है जी, सिंपल कंसेप्ट है। तो एटीसी ये बोलता है कि साल भर में जितनी भी आप प्रिंसिपल रीपेमेंट कर रहे हो, मान लो आपकी टोटल प्रिंसिपल रीपेमेंट साल भर में, साल भर में मान के चलो आपकी हो जा रही है एक लाख साठ हज़ार, मान लो, मान लो, ठीक है जी, एक लाख साठ हज़ार रुपये साल भर में आपकी प्रिंसिपल रिपेमेंट हो जा रही है। तो इस केस में सेक्शन एटी सी के तहत डेढ़ लाख रुपए का आपको ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स रिबेट मिल जाएगा, ठीक है जी। ऐसे ही जो इंटरेस्ट रीपेमेंट है ना, वो सेक्शन 24 बी के तहत, सेक्शन 24 बी के तहत आपको ज़्यादा से ज़्यादा दो लाख रुपए का साल भर में यहां पे बेनिफिट मिल जाएगा। यानी अगर मान लो डेढ़ लाख रुपए हम यहां बचा लेते हैं, दो लाख रुपए हम यहां बचा लेते हैं, और अगर मान लो कोई फर्स्ट टाइम पहली बार अगर कोई home loan ले रहा है तो सेक्शन एटी ई ई के तहत, एटी डबल ई के तहत एक्स्ट्रा जो है पचास हजार साल भर में ये इंटरेस्ट का एक्स्ट्रा बच जाएगा, यानी इसका पचास हजार और कर लो, यानी आप ढाई लाख रुपए इंटरेस्ट पेमेंट में टैक्स बचा सकते हो साल भर में, डेढ़ लाख यहां बचा सकते हो, यानी total all together home loan अगर आपके पास है और first time home loan buyer हो तो आप चार लाख रुपए तक ज्यादा से ज्यादा टैक्स रिबेट ले सकते हो। तो एक बहुत बहुत मतलब अगर मान लो कोई टैक्स की कैटेगरी में आता है ना तो वो ये दर्द समझ सकता है कि कितना टैक्स बच सकता है अगर आप home loan लेते हो तो, ठीक है जी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ये मैंने आपको बता दिया कि मैक्सिमम home loan हम कितना ले सकते हैं। अब दोबारा हम यहाँ लौटते हैं भाई एक्सिस बैंक के जो अलग अलग प्रकार के ये थे हमारे home loan थे, अब एक बार हम एक एक करके इसको देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा एक्सिस बैंक का क्विक पे एक तरह से इसका नाम है क्विक पे home loan, ठीक है जी। क्विक पे home loan ये बोलता है कि इसका जो सबसे बड़ा फीचर है ना, ये बोलता है कि जी रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट ये देगा। अब रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब ये होता है कि मान लो जी पचास लाख का लोन था, पचास लाख के लोन में मैंने पहली किश्त भरी जी पचास हज़ार रुपये की, पचास हज़ार की किश्त में से छियालीस हज़ार रुपये तो मेरे चले गए इंटरेस्ट पेमेंट में और चार हज़ार रुपये मेरे चले गए जी प्रिंसिपल रीपेमेंट करने में, ठीक है जी। तो मेरा जो लोन है वो पचास लाख रुपए से, भाई पहले महीने पचास लाख था, अगले महीने मेरा लोन कितना हो जाएगा, पचास लाख माइनस में चार हजार रुपए, ठीक है जी। तो ये बोलते हैं रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब ये होएगा कि अगले महीने आपके ऊपर ये जो रकम है ना, इसके ऊपर ब्याज लगेगा, ना कि इसके ऊपर। समझ के बात को। अब कहने का मतलब भी जो पहली आपकी ईएमआई है ना, उससे अगली ईएमआई पहली ईएमआई से कम होएगी, उससे तीसरी ईएमआई दूसरी से कम होएगी, चौथी ईएमआई तीसरी ईएमआई से कम होएगी। इसे हम बोलते हैं रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट। लेकिन सुनने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन कितनी कम होएगी, मतलब रुपयों में, में ना, मतलब सौ सौ रुपए का भी फर्क आ जाए तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। क्यों? क्योंकि बैंक बहुत चालाक होता है। ये वाला ग्राफ मैंने आपको समझाया था ना, शुरू में प्रिंसिपल ना के बराबर हम पे करते हैं और ब्याज बहुत ज़्यादा पे करते हैं। इसलिए जब मेरा प्रिंसिपल रीपेमेंट स्टार्टिंग में अगले दस पंद्रह साल ना के बराबर रहने वाला है, तो मेरा रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट का कुछ ज़्यादा फायदा नहीं बनता। क्योंकि आप यहां पे खुद समझो कि पहले महीने जब मैंने सिर्फ चार हज़ार रुपये ही तो प्रिंसिपल, मान लो पचास हज़ार रुपये भी किश्त है ना, उसमें से सिर्फ चार हज़ार रुपये ही तो मैंने प्रिंसिपल रीपेमेंट किया है, और पचास लाख रुपए के लोन में से अगर मैं चार हज़ार रुपये घटा भी दूंगा तो मुझे रिड्यूसिंग का कुछ खास फायदा मिलेगा नहीं, ठीक है। तो सुनने में बहुत अच्छी लगती है लेकिन इतना कुछ खास फायदा होता नहीं। अच्छा, इसका दूसरा फीचर ये बोलता है, देखो यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि जो इनिशियल ई एम आईज है ना, ये एक्सिस बैंक बोलते हैं क्विक पे home loan के लिए कि जो आपकी जो इनिशियल ही ई एम आई है ना, उस पे जो प्रिंसिपल है वो हम ज्यादा काट लेंगे, कोई बात नहीं। बैंक क्या बोलता है कि आप इस ग्राफ को फॉलो मत करो, हम आपको ना कुछ ऐसा ग्राफ बना देते हैं भाई, थोड़ा थोड़ा प्रिंसिपल ज़्यादा काट लेंगे और इंटरेस्ट जो है मतलब थोड़ा मैच कर लेंगे ना भाई, ऐसा नहीं करेंगे भाई चार हज़ार हम ऐसा कर लेंगे कुछ आपको यहाँ पे आठ हज़ार रुपये ये काट देंगे और बयालीस हज़ार रुपये ये काट देंगे, थोड़ा आपको सपोर्ट कर देंगे। लेकिन कुछ मेंशन नहीं है साइट पे, पूरा का पूरा मैंने देख लिया कि कितना काटोगे, भाई लिखा हुआ है भाई थोड़ा सा फालतू काट देंगे, लेकिन कितना काटेंगे कुछ मेंशन नहीं है। तो मतलब कुछ खास मेरे को ये वाला home loan लगा नहीं, ये वाला नहीं लगा। बाकी आगे देखते हैं दूसरे प्रकार का कौन सा home loan देते हैं। दूसरा जो home loan है इसका नाम है एक्सिस बैंक का शुभ आरंभ home loan. ये थोड़ा सा मुझे अच्छा लगा। इसमें क्या है कि आप ये बोलते हैं कि रेगुलर ईएमआई भरो जी, आप रेगुलर, मान लो आज आपने पचास लाख का लोन ले लिया, ठीक है जी, आप ना कोई भी किश्त मिस ना करो, अभी डिफॉल्ट नहीं होनी चाहिए, आपका कोई भी चेक बाउंस नहीं होना चाहिए। लगातार अगर आप प्यार से, प्रेम प्यार से हमारा पैसा लौटाते रहोगे ना, तो हम भी आपको गिफ्ट देंगे। गिफ्ट कैसे देंगे? ये बोलते हैं हम आपकी ना पूरे लोन में, मान लो आपने तीस सालों के लिए लोन लिया, तो पूरे के पूरे लोन में हम आपकी बारह किश्तें माफ कर देंगे, माफ ही कर देंगे अगर आप हमेशा बिल्कुल टाइम पे अपना लोन वापस भरते हो, कभी भी डिफॉल्ट नहीं करना बस, ठीक है, एक भी किश्त बाउंस नहीं करनी आपने, तब हम आपकी बारह किश्तें माफ कर देंगे। कब करेंगे? पहली किश्त माफ होएगी चार साल के बाद। जैसे ही चार साल कंप्लीट हो जाएंगे, यानी शुरू के चार साल अगर आपने लगातार शिद्दत से एक भी डिफॉल्ट नहीं किया तो चार साल पूरे होते ही आपकी चार किश्तें माफ।
अगली किश्त कब माफ़ होएगी? जब आपके आठ साल पूरे हो जाएंगे। अगर आपने शिद्दत से लोन भरा है पूरा आठ सालों तक तो चार किश्तें यहाँ पे माफ़। ऐसे ही जब बारह साल कंप्लीट हो जाएंगे तो यहाँ पे बारह साल में अगर आपने कोई भी डिफॉल्ट नहीं किया तो चार किश्तें आपकी ये यहाँ पे माफ़ कर देंगे। तो एक अच्छा इनिशिएटिव मैं कहूँगा, कुछ यूनिक इनिशिएटिव है, क्योंकि भाई देखो लोन तो हमने देना ही है और डिफ़ॉल्ट अगर मैं करूंगा तो अपने ही सिबिल का सत्यानाश करूंगा, तो मुझे डिफ़ॉल्ट भी नहीं करना। और ऐसा करने से अगर मेरा कुछ पैसा बचता है, यानी बारह अगर मैं किश्तें बचा रहा हूँ, यानी साल पचास हज़ार रुपये की भी अगर मेरी किश्त है ना, तो आप ये मान लो पाँच और ये छः लाख रुपये मैं बचा पा रहा हूँ, छः लाख रुपये मैं बचा पा रहा हूँ, तो कोई दिक्कत थोड़ी है, क्या दिक्कत है? आप अपना लोन लो और क्या दिक्कत है, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, तीसरा जो है हमारा वो है एक्सिस बैंक का फास्ट फॉरवर्ड home loan. अब ये बोलता है कि इसमें भी मैं आपकी ना बारह किश्तें माफ़ कर दूंगा, समय पे आप जो है अपना लोन भरते रहो। लेकिन इसमें ये बोलता है कि आपकी जो किश्तें हैं ना, पहली जो किश्त मैं माफ़ करूंगा वो करूंगा दस साल के बाद और दूसरी किश्त माफ़ करूंगा पंद्रह साल के बाद। और इस केस में बोलता है कि अगर दस साल रेगुलर आपने home loan भरा है तो यहाँ मैं आपकी छः किश्तें माफ़ करूंगा, और ऐसे ही पंद्रह साल अगर भरा है रेगुलर तो यहाँ पे भी मैं आपकी जो है छः किश्तें माफ़ कर दूंगा। तो ये पुराने वाले से ही ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम था, लेकिन इसके अंदर आ, जो मिनिमम लोन टेन्योर है, यानी कम से कम आपको बीस सालों के लिए तो home loan लेना ही पड़ेगा। आप ये नहीं कह सकते भी मैं पंद्रह साल के लिए home loan लेना चाहता हूँ, इसके अंदर आपको कम से कम बीस साल के लिए तो home loan लेना ही पड़ेगा। अच्छा जी, इसके बाद अगला है एक्सिस बैंक का Asha home loan. Asha home loan में ज़्यादा से ज़्यादा आप पैंतीस लाख रुपए का ही लोन ले सकते हो। ये थोड़ा सा मतलब आप ये कह सकते हो कि जैसे एल I जी के फ्लैट्स होते हैं ना, तो उस तरह से है कि अगर मान लो किसी को छोटा घर चाहिए, यानी कोई अगर मतलब आप ये कह सकते हो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए आप ये कह सकते हो कि जिसका जो घर है वो मान के चलो काफ़ी, जैसे होता है ना तैंतीस गज के घर हो गए, पैंतीस गज के घर हो गए, पचास गज के घर हो गए, तो बेसिकली उनके लिए, ठीक है जी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला है एक्सिस बैंक का सुपर सेवर home loan. अब सुपर सेवर home loan में आप ज़्यादा से ज़्यादा बाईस सालों के लिए home loan ले सकते हो। इसके बाद अगर मान लो आपको जो है यहाँ पे क्या है बाईस सालों के लिए home loan ले सकते हो। इसके इसके अंदर बहुत अच्छी चीज़ है, ये मान लो आपने home loan ले लिया, आपने home loan लिया पचास लाख रुपए का, ठीक है जी। अब मान लो आप हर महीने पचास हज़ार रुपये इसकी किश्त भरते हो, लेट सपोज, ठीक है जी। लेकिन मान लो ये आप हो, ठीक है, यहाँ पे मान लो अपने पास क्या है दस लाख रुपए कहीं से आ गए, ठीक है। आपने क्या करना है, ये दस लाख रुपए अगर इधर पार्क कर देते हो ना इस अकाउंट के अंदर, तो बैंक ये बोलता है कि फिर मैं आपका जो लोन है ना भाई, आप बस इधर पैसा रख दो भाई, इस पैसे के ऊपर मैं आपको ब्याज व्याज नहीं दूंगा, बस इधर पार्क कर दो, तो आपका जो लोन है मैं वो दस लाख रुपए से कम कर दूंगा और यहाँ पे आपको सिर्फ चालीस लाख रुपए के ऊपर लोन देना है। अब मान लो ये जो दस लाख रुपए आपने इस अकाउंट में डाले हैं, यहां से अगर मान लो आप कल को पैसा यूज भी करना चाहते हो, मान लो आपको पांच लाख रुपए चाहिए तो निकाल भी सकते हो, तो फिर आपका जो लोन है ये पैंतालीस लाख हो जाएगा। कहने का मतलब अगर आपके पास कभी एक्स्ट्रा पैसा आता है तो इस अकाउंट में डाल दो, वो प्रिंसिपल यहां से कम हो जाएगा। तो ये एक तरह से हमारा जो है सुपर सेवर home loan है। इसके बाद दो चीज़ें बचती हैं, एक हमारे पास बचता है क्या बोलते हैं, ये रहा, एक बचता है हमारे पास home loan का टॉपअप, एक बचता है home loan का बैलेंस ऑफ ट्रांसफर। यानी जब हम लोन के ऊपर लोन ले लेते हैं, यानी home loan ले लिया पचास लाख का, इसके ऊपर मैं पांच लाख का और लोन लेना चाहता हूं, तो लोन पे लोन को हम बोलते हैं home loan top up. Balance of transfer को बोलते हैं, मान लो मेरा एसबीआई में home loan चल रहा है, मैं इसे एक्सिस बैंक में शिफ्ट करना चाहता हूँ, तो एक बैंक से जब दूसरे बैंक में लोन को शिफ्ट करते हैं तो उसे बोलते हैं home loan, एक तरह से आ, क्या बोलते हैं बैलेंस ऑफ ट्रांसफर हम उसे बोल देते हैं। तो ये था पूरा का पूरा axis bank home loan का एनालिसिस। I hope अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.